Rahul Gandhi की सदस्यता तो खत्म कर दी गई है, लेकिन उसके साथ ही एक बड़ा खुलासा हालांकि कांग्रेस की तरफ से किया जा रहा है। अभिषेक मनु सिंघवी जो कि सीनियर एडवोकेट भी हैं और साथ ही कांग्रेस के सीनियर लीडर हैं, उन्होंने Twitter पे एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी दी है, जिसके बाद ये सवाल हम सबके मन में खड़ा होना चाहिए कि क्या 7 फरवरी को, यानी इसी साल की 7 फरवरी को Rahul Gandhi ने पार्लियामेंट में जो मोदी अडानी को लेकर, उनके रिश्तों को लेकर, अडानी के शेयर्स उससे पहले जो गिरे भी थे और काफी सारे लोगों को नुकसान हुआ, उन सभी बातों को उठाया था पार्लियामेंट में, कई सारे सवाल पूछे गए थे, जिसके बाद आपने देखा था बौखलाहट इतनी थी कि जहां जहां पर भी अडानी का नाम दिया गया था वो सारी बातें उसके रिकॉर्ड से, यानी कि लोकसभा के रिकॉर्ड से ही एक्सपंज कर दी गई थी, डिलीट कर दी गई थी। और उसके बाद narendra modi ने अपने जवाब में एक बार भी Rahul Gandhi के आरोपों पर जवाब नहीं दिया था। उसी भाषण की मैं बात कर रही हूं जिसे godi media ने ताली बजाते हुए वाह क्या भाषण है, वाह क्या भाषण है, ये सारी बातें आप लोगों के सामने की थी। लेकिन उसकी बौखलाहट इतनी ज्यादा थी कि सच्चाई अब ये सामने आ रही है कि 7 फरवरी के उस भाषण के बाद क्या Rahul Gandhi के खिलाफ ये सजा सुनाने को लेकर, इस केस को एक्सपेडाइट करके, इस केस को दोबारा से जीवित करके षड्यंत्र रचा गया, साजिश रची गई, इतनी बौखलाहट हुई उसे एक भाषण से। ये मैं आपको बताती हूं कि आखिर अभिषेक मनु सिंघवी ने क्या लिखा है Twitter पर। दो ट्वीट्स में इन्होंने अपनी थ्रेड को लिखा है। पहला ये सवाल कई सारे फैक्ट्स के साथ ये देते हैं कि बहुत ही अमेजिंग अलैक्रिटी है और सडन चेंज ऑफ टैक्टिक्स सामने आए हैं कंप्लेनेंट द्वारा, जिसने कंप्लेन की थी, जिनका सरनेम मोदी था और मोदी सरनेम को लेकर जो Rahul Gandhi ने बयान दिया था उसको लेकर वो बहुत आहत हुए थे, उसको लेकर उन कंप्लेनेंट की क्या क्या आपको अभी देखिए गतिविधियां दिखाई देंगी इसी एक केस को लेकर, उस पर ध्यान दीजिएगा, गौर फरमाइएगा, क्योंकि यही है सबसे बड़ी बात, सबसे बड़ा खुलासा जो आपको कई सारी और डॉट्स को जोड़ने में मदद करेगा। 16 अप्रैल 2019 को ये कंप्लेंट फाइल की गई थी, क्योंकि 19 के जो इलेक्शन थे उस दौरान Rahul Gandhi ने ये स्टेटमेंट दिया था। उसके बाद ठीक दो साल बाद, दो साल बाद 2021 में 24 जून को Rahul Gandhi पर्सनली सूरत में अपीयर भी हुए कोर्ट में। उसके बाद एक साल बाद 7 मार्च 2022 को, अब ये ध्यान से सुनिएगा, एक साल बाद 7 मार्च 2022 को इसी कंप्लेनेंट जिसने कंप्लेंट की Rahul Gandhi के खिलाफ, उसी कंप्लेनेंट ने गुजरात के हाई कोर्ट में जाकर अपनी ही Rahul Gandhi के खिलाफ की गई कंप्लेंट पर स्टे लगाने की अपील की, कि मतलब वो चाहते थे कि उनकी अपनी ही कंप्लेंट को स्टे कर दिया जाए, इसको आगे ना बढ़ाया जाए। यानी उसी वक्त ये सोच लिया गया था कि अभी तो इसमें कुछ आगे नहीं करना, लेकिन तुरुप के इक्के की तरह इसका इस्तेमाल किसी दिन किया जाएगा, और वो दिन 7 फरवरी 2023 आ गया था। उस समय उन्होंने स्टे ले लिया था इसके ऊपर, इसको आगे बढ़ाने का कोई मतलब नहीं था उनको। एक साल तक सब शांत रहे, कुछ नहीं किया गया, स्टे ले लिया गया, एक साल तक शांत रहे। उसके बाद Rahul Gandhi की स्पीच, वो लिखते हैं कि Rahul Gandhi fiery speech in Lok Sabha on seventh Feb 2023, यानी इसी साल फरवरी में 7 तारीख को उन्होंने स्पीच दी थी, जिसमें मोदी और अडानी के रिश्ते को लेकर बहुत सवाल उन्होंने किए थे, काफी सारी बातें उन्होंने कही थी। इतनी ज्यादा बौखलाहट उससे हुई थी कि अडानी के नाम वाली या अडानी के ऊपर आरोप, अडानी और मोदी को एक साथ जोड़ते हुए जितने भी आरोप थे उन सबको हटा दिया गया, उन सबको रिकॉर्ड से हटा दिया गया था। सडनली uh, जो कंप्लेनेंट है उसने अपना ही जो हाई कोर्ट में अपील की थी अपनी कंप्लेंट को विड्रॉ करने की, वो उसने 16 फरवरी यानी इस स्पीच के 9 दिन बाद 16 फरवरी 2023 को अपनी ही कंप्लेन को, को विड्रॉ करने को लेकर जो बात थी उसको विड्रॉ कर दिया। यानी कि वो स्टे चाहते थे, स्टे उन्होंने हाई कोर्ट में अपील कर दी थी, एक साल तक शांत रहे, लेकिन Rahul Gandhi की 7 फरवरी 2023 वाली स्पीच के 9 दिन बाद इसी कंप्लेनेंट ने जाकर कहा कि भैया मेरी जो वो कंप्लेंट थी ना उसको दोबारा से जीवित कर दीजिए, मैं अपने स्टे की अपील को विड्रॉ करता हूं। और उसके बाद सीजेएम रिज्यूम्स ऑन आर्ग्यूमेंट्स, जो चीफ जुडिशियल मैजिस्ट्रेट हैं वो पूरे के पूरे आर्ग्यूमेंट्स रिज्यूम कर देते हैं। सारे आर्ग्यूमेंट्स पर बातचीत होती है, डिस्कशन होता है, आर्ग्यूमेंट्स होते हैं, और अपना ऑर्डर 17 मार्च 2023 के लिए रिजर्व कर देते हैं और फिर ऑर्डर दिया जाता है 23 मार्च 2023 को। कितनी जल्दी जल्दी सारी चीजें हो गई ना, कितनी जल्दी जल्दी बहुत कुछ हो गया। जो इतने समय से शांत थे, इतने समय से कोशिश कर रहे थे कि अपनी उस कंप्लेन पर ही स्टे लगा दिया जाए, उसके बाद जैसे ही अडानी और मोदी का नाम लोकसभा में लिया गया, आप लोगों के हक की बात, आप लोगों के हक के सवाल पूछे गए। इस देश में अगर भ्रष्टाचार की खबरें सामने आ रही हैं, उस पर पूछना, सवाल पूछना किसी भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का अधिकार होना चाहिए और है, क्योंकि वो रिप्रेजेंट करते हैं इस देश की जनता को। वो सवाल क्या कर लिया, पहले तो उसको हटा दिया गया, उसके बाद मोदी ने एक सवाल का जवाब नहीं दिया, पूछा कुछ गया, आरोप कुछ लगाए गए, जवाब कुछ दिया। हमारे देश की godi media ने खूब तालियां बजाई कि वाह क्या जवाब दिया है, जबकि जवाब एक भी सवाल का नहीं दिया था। लेकिन अगर वो इतना ही बढ़िया बोले थे और उनको कोई फर्क नहीं पड़ रहा था Rahul Gandhi के बोले, तो ये सारी चीजें जो इस बीच की गई, ये सारी चीजें क्यों की गई?
क्यों की गई? ये एक बड़ा सवाल है जो कि आपके सामने कई सारी बातें रखता है। तो ये सिर्फ अभिषेक मनु सिंघवी ने नहीं बल्कि जयराम रमेश ने भी ये बात रखी है सामने। जयराम रमेश का ट्वीट मैं आपको दिखाती हूँ। Nine days after Rahul Gandhi Adani speech, Rahul Gandhi ने जो स्पीच सात फरवरी को दी उसके नौ दिन बाद ही एक डेफमेशन केस अगेंस्ट हिम जो था उसको फास्ट ट्रैक कराया गया कंप्लेनेंट द्वारा, जिसने पहले ही हाई कोर्ट में अपनी कंप्लेन पर स्टे लगाने के लिए अपील की हुई थी और अचानक से उसने अपनी इस अपील को विड्रॉ उनकी इस स्पीच के नौ दिन बाद किया और 27 फरवरी को आर्ग्यूमेंट्स रिज्यूम कर दिए गए ठीक एक साल बाद, और 17 मार्च को जजमेंट भी रिजर्व कर दिया गया। कोई कोइंसिडेंस, कोई इत्तेफाक तो इसमें नहीं है। इस स्टोरी में बहुत सारे इत्तेफाक तो नहीं हो सकते। ये सारी चीजें आपको समझ में आ रहा है कि सिलसिलेवार तरीके से chronology समझिए ये क्या थी। अब rahul gandhi के साथ जो हुआ, उनकी सदस्यता जो खत्म की गई, उसके बाद विपक्षी दल के बड़े नेता उनके समर्थन में आए हैं और इस पूरे फैसले के खिलाफ उन सब लोगों ने बोलना शुरू कर दिया है, जिसमें से ममता बनर्जी ने आज दोपहर तीन बजे एक ट्वीट किया जिसमें उन्होंने लिखा कि, कि पीएम मोदी के नए भारत में विपक्षी leaders have become the prime target of BJP. BJP के प्राइम टारगेट कौन हो गए हैं? विपक्षी leaders. While BJP leaders with criminal antecedents, जो बीजेपी के जो लीडर्स हैं उनके तो बहुत क्रिमिनल रिकॉर्ड्स भी आपको दिखते हैं, उन सबको तो कैबिनेट में शामिल कर दिया जाता है। ऑपोजिशन लीडर्स को डिस्क्वालीफाई किया जाता है सिर्फ उनकी स्पीच के लिए, कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड के लिए नहीं, बस जबरदस्ती उनको क्रिमिनल बनाने के लिए, सिर्फ उनके राजनीतिक बयानबाजी को लेकर। और फिर आगे ममता बनर्जी लिखती हैं कि today we have witnessed a new low for our constitutional democracy. हमारी लोकतंत्र से चलने वाली, जो हमारे संविधान से चलने वाला जो हमारा देश है, उसमें हमने सबसे बड़ा एक नया लो, एकदम लोएस्ट पॉइंट आज देखा है। वहीं पर बीआरएस के केटीआर लिखते हैं, disqualification of Rahul Gandhi ji is a blatant misinterpretation of constitution. Constitution को किस तरह से मिस इंटरप्रेट किया जाए, ये उसका जीता जागता उदाहरण है जो rahul gandhi का डिस्क्वालिफिकेशन किया गया है। और जो जल्दबाजी की गई है उससे दिखा, वो दर्शाता है कि ये सब कुछ बिल्कुल गैर लोकतांत्रिक तरीके से किया जा रहा है और मैं इस सब की निंदा करता हूं। उसके बाद उन्होंने दो कोट्स डाले हैं, जिसमें एक वॉल्टेयर का कोट उन्होंने डाला है जिसमें यह कहा गया था, I do not agree with what you have to say. मैं भले ही जो आप कहते हैं और जो कहना चाहते हैं उससे इत्तेफाक नहीं रखता, फिर भी but I will defend to the death your right to say it. लेकिन मैं अपने मौत तक, अपनी अंतिम सांस तक भी आपके बोलने के अधिकार को हमेशा डिफेंड करता रहूंगा, हमेशा बचाता रहूंगा। और आगे फिर उन्होंने जब हिटलर के जमाने में कैसे जनता चुप बैठी रही, देखती रही, ये सोचते हुए कि उनके साथ आगे ये नहीं होगा, उसको भी उन्होंने आगे लिखा है कि first they came for the communist, पहले वो कम्युनिस्ट के लिए आए और मैं तब नहीं बोला क्योंकि मैं कम्युनिस्ट नहीं था। फिर उसके बाद वो सोशलिस्ट के लिए आए, मैं तब भी नहीं बोला क्योंकि मैं सोशलिस्ट नहीं था। फिर उसके बाद वो ट्रेड यूनियनिस्ट के लिए आए, मैं तब भी चुप रहा क्योंकि मैं ट्रेड यूनियनिस्ट नहीं था। उसके बाद फिर वो ज्यूज के लिए आए, मैंने तब भी कुछ नहीं बोला क्योंकि मैं ज्यू नहीं था। और उसके बाद वो मेरे लिए आए, लेकिन उसके बाद कोई बचा ही नहीं था मेरे लिए बोलने के लिए। तो ये उन्होंने आपके सामने रखा है। वहीं इन सब के बाद Rahul Gandhi का भी ट्वीट आया है और Rahul Gandhi सीधा सीधा लिखते हैं, मैं भारत की आवाज के लिए लड़ रहा हूं, मैं हर कीमत चुकाने को तैयार हूं। तो Rahul Gandhi का भी बयान इस पर आ गया है। अखिलेश यादव ने भी ट्वीट किया है और कहा है, संसद की सदस्यता के अपहरण से राजनीतिक चुनौती खत्म नहीं हो जाती। सबसे बड़े आंदोलन संसद नहीं सड़क पर लड़कर जीते गए हैं। जिन महोदय ने मानहानि का दावा किया है, दरअसल ये उन्हें अपने उन लोगों पर करना चाहिए जो अपने देश को धोखा देकर विदेश भाग गए, जिससे उनके नाम मान को हानि पहुंची है। बजाय कि Rahul Gandhi ने जब उस बात पर टिप्पणी की तो आप उनके ऊपर जाकर डेफोमेशन के केस थोप रहे हैं। वहीं अरविंद केजरीवाल भी Rahul Gandhi के समर्थन में आए और उन्होंने लिखा, आज ट्वीट किया उन्होंने पांच बजकर अड़तीस मिनट पर, आज देश में जो चल रहा है बहुत खतरनाक है। विपक्ष को खत्म करके ये लोग वन नेशन वन पार्टी का माहौल बनाना चाहते हैं, इसी को तो तानाशाही कहते हैं। मेरी देशवासियों से अपील है, हमें मिलकर आगे आना होगा, जनतंत्र बचाना है, देश बचाना है। तो सभी लोग इकट्ठे हुए हैं क्योंकि सबको समझ आ रहा है कि अब अति हो गई है, अब हर चीज की अति की जा रही है। आप सब लोगों को भी समझना होगा, ये सिर्फ किसी नेता के साथ होने वाली कोई एक घटना नहीं है, ये लोकतंत्र पर प्रहार है, हमला है और हमारे देश को चलाने वाले लोगों द्वारा ही। इसलिए बोलिए, खड़े होइए, समर्थन कीजिए और अपनी राय भी इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा, इसे शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिए YouTube पर और Facebook पर। सत्यमेव जयते।